दोस्तों, ये मैंने Amazon basic का एक Pendrive मंगाया है। ये वन ट्वेंटी एट जी का है, three point one U S B का है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 2000 इसकी एम आर पी लिखी गई है और मुझे ये काफ़ी कम रेट पे पड़ गया है। मैं रेट आपको दिखा देता हूँ। तो ये मुझे छः सौ तिरसठ रुपये में पड़ी है, सिक्स सिक्सटी थ्री रुपीज़ में। यहाँ आप देख सकते हैं। तो बॉक्स में आपको कुछ इस तरह से Pendrive मिलेगा और एक इसकी पुस्तक मिलेगी, इतनी सारी भरी हुई है कि कैसे कैसे लगाना है, आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। तो अमेज़न की ये एक तरह से इंटरनेशनल चीज़ है जो कि काफ़ी क्वालिटी मेंटेन करता है अमेज़न। जो अपना देसी Amazon basic निकाल रहा है वो चाइनीज़ चीज़ को ही ठप्पा लगा करके सेल कर रहा है, लेकिन ये जो है उनका ग्लोबल प्रोडक्ट है तो ये उस पर काफ़ी अच्छा क्वालिटी पर ध्यान देते हैं, इसलिए इनकी क्वालिटी ये वाली चीज़ों की काफ़ी अच्छी रहती है। ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकी Pendrive जो है सो वन ट्वेंटी एट जी की काफ़ी कम रेट पे मैंने ले लिया है इसको। यहाँ पीछे नंबर वगैरह दिया रहता है। इसके अलावा मेरे पास बहुत सारे Pendrive हैं। ऑलरेडी मेरे पास एक Amazon basic का ये सिक्सटी फोर जी बी वाला Pendrive है, इसकी स्पीड काफ़ी अच्छी है दोस्तों, तो ये काफ़ी अच्छी मुझे पड़ गई थी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं HP का मेरे पास है three point one G B sixty four G B का है। और यहीं पे देख सकते हैं कि HP का थ्री पॉइंट टू का भी है। तो यहाँ देख सकते हैं दो HP का मैंने रखा है इसमें और दो ऑलरेडी मेरे पास Amazon basic का है। अभी अभी मैंने वन ट्वेंटी एट जी बी का मंगाया है। तो चार Pendrive मैं अभी फिलहाल यूज़ कर रहा हूँ। इससे पहले सैनडिस्क वगैरह का भी यूज़ करता था, पर टाइम के साथ उनका थोड़ा सा Pendrive ख़राब हो जाता है, बहुत बार निकालते लगाते निकालते लगाते। तो अब मैं क्वालिटी वाला ही Pendrive यूज़ करता हूँ। सभी को एक ही फाइल को मैं कॉपी करके आपको दिखाऊंगा कि सभी में स्पीड कैसा मिल रहा है। तो एक बार कॉपी करेंगे लैपटॉप से Pendrive में और Pendrive से लैपटॉप में, तो एक्चुअल स्पीड में आपको दिखाऊंगा सेम फाइल को ही सभी Pendrive में इसको कॉपी करके दिखाऊंगा। सभी Pendrive में आप देख सकते हैं रिंग के जैसा शेप बना हुआ है, इसका भी काफ़ी अच्छा है, रिंग के जैसा शेप बना हुआ है। ये इस तरह से स्लाइड करेंगे तो अंदर चल जाएगा, फिंगरप्रिंट टाइप का बना हुआ है। वहीं सबसे अच्छा मुझे Pendrive जो लगा है अभी तक जितना भी मैं यूज़ किया हूँ वो Amazon basic का ये वाला लगा है मुझे, जो थ्री पॉइंट जीरो का आता है और ये स्टील का बना हुआ है, काफ़ी सुंदर सा लगता है, स्पीड काफ़ी अच्छी है इसकी और पकड़ने में भी काफ़ी हैंडी है, बहुत अच्छे से आप इसको की रिंग की तरह यूज़ कर सकते हैं। वहीं ये थ्री पॉइंट टू होते हुए भी HP का ज़्यादा स्पीड नहीं देता है, ये इस तरह का स्लाइडर वाला है तो ये ज़्यादा स्पीड नहीं देता है। इसको मैंने सिक्सटी फोर जी बी को तीन सौ रुपये में क्रेट से लिया था। क्रेट के ऊपर भी मैं जल्दी वीडियो बनाने वाला हूँ, क्रेट पर भी बहुत सारी चीज़ें सस्ती सस्ती मिल जाती हैं। ये थ्री पॉइंट वन वाला बल्कि इससे ज़्यादा फास्ट है, तो ये HP की थ्री पॉइंट टू से ज़्यादा फास्ट थ्री पॉइंट वन वाला है। तो बहुत बार क्या होता है ना कि क्वालिटी अच्छी यूज़ की हुई रहती है तो ये थ्री पॉइंट जीरो वाला ही ज़्यादा फास्ट काम कर जाता है थ्री पॉइंट वन से। तो ये थ्री पॉइंट वन वाला है, यहाँ आप देख सकते हैं इसके बॉक्स पे भी मेंशन किया गया है ये थ्री पॉइंट वन है। वीडियो में मैंने Amazon basic का लैपटॉप स्टैंड का रिव्यू किया था। अभी आप देख सकते हो कि आराम से मैं इसको बेड पे ऐसे रख करके यूज़ कर पा रहा हूँ। तो ये काफ़ी अच्छा पोजीशन मेरे पास बन जा रहा है। लैपटॉप स्टैंड लेने से यही फायदा हो रहा है कि मैं इसको थोड़ा सा हाइट को आराम से काम करने लायक यहाँ पे थोड़ी ऊंचाई बना पा रहा हूँ यहाँ पे। ठीक है, तो चलिए हम Pendrive पे वापस आते हैं और मैं आपको कॉपी करके फाइल्स वगैरह बताता हूँ। तो मैं दोस्तों दो तरह के यूएसबी पोर्ट दिए हुए रहते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे ब्लू कलर का पोर्ट दिया हुआ है लेफ्ट हैंड साइड में मेरा एसर का लैपटॉप का, ये ब्लू कलर का है। तो ये थ्री पॉइंट वन वाला दिया हुआ है मेरे पास। तो थ्री पॉइंट वन, थ्री पॉइंट two जो भी आते हैं यूएसबी के स्लॉट्स वो आपको ब्लू टाइप वाले वो थ्री पॉइंट वन होते हैं। वहीं आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लैक कलर का दिया हुआ है यूएसबी पोर्ट, तो ये यूएसबी टू पॉइंट जीरो है। तो ये कलर से मालूम चल जाता है, देखो यहाँ पे कलर जो है सो ब्लैक कलर का है अंदर का यूएसबी का, तो इससे पता चल गया कि यूएसबी टू है, तो इसमें स्पीड कम मिलेगा। हमारा यूएसबी भी थ्री पॉइंट वन है और Pendrive भी थ्री पॉइंट वन आ चुका है। तो अब इसको देखते हैं। तो इस वाले ड्राइव में आपको लगाना है, अगर आपके लैपटॉप में भी यूएसबी टू पॉइंट जीरो दिया हुआ है तो उसमें नहीं लगाइएगा। आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी में एक सौ सोलह जीबी ही यूज़ करने मिलेगा। फिलहाल मैंने इसमें एक जीबी का एक फाइल लोड कर रखा है। मेरे पास एक मूवी पड़ी हुई है, इस मूवी को मैं इस फोल्डर में आपका Pendrive में कॉपी करके दिखाता हूँ मैं आपको। तो इसको लेता हूँ मैं सिंपली ऐसे और इसको उठा करके यहाँ पे आपको रख देता हूँ। अब देखो स्पीड क्या आ रही है, यहाँ देखो स्पीड, ये एक मीडिया फाइल है तो मीडिया फाइल काफ़ी तेज़ी से जाती है और उसमें स्पीड आपको किस तरह से वेरी कर रहा है ये आप देख लो। डायरेक्टली जो विंडोज़ की हम लोग लेते हैं।
पचास एमबीपीएस की स्पीड मिली है। तो ये one point five eight G B की फाइल थी। सेम इसको कंप्यूटर में अब वापस से हम इसको पेस्ट कर देते हैं। तो चलिए मैं इसको कट करता हूँ, यहाँ ला करके इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो अब देखो अब स्पीड कैसा मिलेगा। तो यहाँ आप देख सकते हो 83 का मिल रहा है। तो जब Pendrive में जाता है तो स्लो जा रहा है, और जब वापस से कंप्यूटर में हम उसको कोई मीडिया फाइल को कर रहे हैं तो ये देख सकते हो आप स्पीड किस तरह की जा रही है। आपके सामने है स्पीड, तो यहाँ पर आप कॉपी स्पीड देख सकते हैं। हमने इसका देख लिया है, अब इस Pendrive को हटाते हैं। अब आते हैं Amazon बेसिक का ये 3.0 वाला, इसमें देखते हैं कितना स्पीड आता है। सेम उसी स्लॉट में लगाएंगे और एक बार में एक ही Pendrive लगा रहा हूँ ताकि स्पीड जो है सो डाइवर्ट ना हो इधर उधर और पूरा अच्छे से पता चले। तो सेम इसमें भी हम कॉपी करके देखते हैं क्या स्पीड मिलता है हमको। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इसमें स्पीड उससे ज़्यादा है। आप देख लो, इस सेम चीज़ को Pendrive में मैं कॉपी कर रहा हूँ तो ब्लैक कलर वाले से ज़्यादा है सिल्वर वाले में। यहाँ आप देख लो, तो इस तरह से दे रहा है स्पीड, एक सौ दस एमबीपीएस का स्पीड दिया है सिर्फ कॉपी करने में। फाइल सब सेम ही है, दोनों फाइल देख लो वही सेम फाइल है, ठीक है। तो ये दोनों के बीच में डिफरेंस है और काफ़ी तेज़ी से ये आराम से ये हो गया है। तो इसको मैं कट करता हूँ, यहाँ जाता हूँ और पेस्ट करता हूँ। देखो अभी इसका स्पीड देख लो आप, 170 सेवेंटी एमबीपीएस पार कर गया। Pendrive से मैं कंप्यूटर में कॉपी कर रहा हूँ, एस एस डी है मेरे पास कंप्यूटर में, तो काफ़ी जल्दी हो गया। तो ये इसकी सिल्वर वाले की ये स्पीड है। तो वही बोला ना मैं कि ये 3.1 होते हुए स्लो है और ये 3.0 होते हुए ज़्यादा फास्ट है। तो ये हमने 3.2 वाला लगा दिया। अब सेम फाइल को हम यहाँ पे कॉपी करेंगे, ठीक है, इसमें फोल्डर में इसके, और देखते हैं कि अब कितना स्पीड दे रहा है। कम करते हैं यहाँ पे, इसकी देखो धीरे धीरे करके स्पीड बढ़ रही है। 3.2 वाला है ये HP का, यहाँ आप देखो कितना स्लो जा रहा है ये। तो 3.2 होते हुए कितना स्लो है। सेम फाइल वही है, सेम फाइल को देखो आप, वो भी पाएगा कि नहीं आज उस पर डाउट लग रहा है, काफ़ी स्लो चल रहा है दोस्तों। यहाँ आप देख लो सिक्स सेवन एमबीपीएस का स्पीड आ रहा है, बहुत ही ज़्यादा स्लो है। Pendrive से डाउनलोड करना अपने आप में बहुत चुनौती भरा काम है। नौ दिया तेल जल गया है, इतना स्लो स्पीड दे रहा है ये HP का। अब जाके ये कॉपी हुआ है, ठीक है। अब इसको वापस से कंप्यूटर में कॉपी करके देखते हैं कि कितना टाइम लगेगा। तो ये हमारे पास फाइल हो चुका है। तो Pendrive से कंप्यूटर में कॉपी कर रहे हैं, यहाँ आप देख लो, जहाँ अमेज़न वाले में 180 एमबीपीएस की स्पीड आ रही थी, इसमें Pendrive से कंप्यूटर में कॉपी करने से 33, 34 एमबीपीएस की स्पीड आ रही है। तो कछुए की चाल से ये Pendrive चलता है। इस Pendrive को लेने से बचिए। ये HP का है 3.2 वाला, जो कि काफ़ी पॉपुलर सब लोग देखे होंगे। ये HP का 3.2 वाला है, देख लीजिए। इसकी स्पीड की रियलिटी ये रही 3.2 वाले का। तो आंख बंद करके 3.2 वाले का नहीं ले लेना है। अच्छे से आप हमारे रिव्यूज़ को देखिए और इसको समझ करके अपने विवेक से खरीदिए। Sixty four G B, one twenty eight G B pen drive वगैरह। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। HP 3.1 वाले का स्पीड देखेंगे, कॉपी स्पीड कितना। तो सेम फाइल है, सेम फाइल को यहाँ पे कॉपी करते हैं और स्पीड देखते हैं कितना जा रहा है। काफ़ी अच्छा स्पीड है, आप देख सकते हो। ये, ये तो बहुत ही औसम स्पीड है, आप यहाँ पे देख लो। बस कॉपी किए पेस्ट हो गया, आप देख लो। तो HP का ये जो 3.1 स्टीललेस स्टील वाला है, इसकी स्पीड काफ़ी अच्छी है दोस्तों।
ठीक है, ये 3.1 वाले की स्पीड काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ये आप ले लीजिए। ये एकदम बकवास है, बहुत ही फालतू है 3.2 इसकी स्पीड बहुत ही ज़्यादा ख़राब है दोस्तों, ये अच्छी स्पीड नहीं देती है, बहुत ख़राब है ये, ब्लू कलर की आती है। इसकी स्पीड बहुत ही बढ़िया है, ये Amazon basic से भी स्पीड इसकी काफ़ी अच्छा मेटल वाले की। अब सेम हम इसको कॉपी करके यहाँ पे वापस देखते हैं, सेम इसी चीज़ को हम कॉपी करके वापस देखते हैं अपने Pendrive से कंप्यूटर में। तो यहाँ आप देख लो, ये हम कंप्यूटर में Pendrive से कर रहे हैं, इसकी स्पीड देखो आप कितनी ज़्यादा जा रही है, आप देख लो, और काफ़ी फास्ट एकदम हो रही है। तो तकरीबन 200 सौ एमबीपीएस की स्पीड से स्टार्ट हुई थी, बीच में ड्रॉप हुई है और बहुत ही तेज़ी से हो रही है, जबकि कंप्यूटर से Pendrive में हो रही थी तो 300 सौ एमबीपीएस तक की स्पीड दी गई है। मैं दोबारा से उसको कॉपी करके आपको दिखा देता हूँ। बीच में ज़ीरो भी हो गई है, पता नहीं क्यों, पर फिर चालू हो गई है, तो ऊपर नीचे हो रही है, पर काफ़ी अच्छी स्पीड है इसकी फिर भी। देखो कॉपी हो गई। चारों Pendrive को रैंकिंग कर लेते हैं तो सबसे अच्छा इसमें से बेस्ट निकल के आया ये HP का 3.1 मेटेलिक वाला Pendrive. सेकंड पे आया है ये Amazon basic का मेटल वाला 3.0 Pendrive, इसकी स्पीड रीड एंड राइट दोनों अच्छी है। थर्ड रैंक पे हमारा इसमें से आया है 3.1 आपका Amazon basic का, ये वन ट्वेंटी का है वेरिएंट। और फोर्थ पे जो सबसे घटिया और बहुत ही ज़्यादा शर्मसार प्रदर्शन रहा है रीड एंड राइट स्पीड के मामला में, ये HP का 3.2 वाला है। तो इसको मत लीजिएगा, दाम के चक्कर में मत जाइएगा। ये मैंने तीन सौ उनतीस रुपया में लिया था क्रेट से सिक्सटी फोर जी बी। वहीं ये सिक्सटी फोर जी बी का Pendrive है, ये मुझे पाँच सौ रुपये में पड़ी थी अमेजोन से, Amazon basic की। यहीं ये बात करें तो साढ़े आठ सौ की सिक्सटी फोर जी बी पड़ी थी, पर इसकी स्पीड काफ़ी अच्छी है जिससे कि पैसा वसूल हो जाता है। कई बार ऑफर्स में आपको छः सौ रुपये में सिक्सटी फोर जी बी मिल जाएगी, तो ये वाला लेना काफ़ी पैसा वसूल चीज़ है। वहीं आपको इसी रेंज में आपको जितना पे आपको ये मिलेगा सिक्सटी फोर जी बी, उतना ही में आपको ये भी मिलेगा, लेकिन ये वन ट्वेंटी एट जी बी मिलेगा, तो इसमें अंतर है। तो आप 3.1, 3.2 पे नहीं जाइए, सबसे अच्छा स्पीड जो आपको मिला है वो इसमें मिला मेटेलिक वाला में। तो इससे एक बात साबित होता है, जितने भी मेटेलिक वाले रहते हैं ज़्यादातर उनमें स्पीड काफ़ी अच्छा रहता है। का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर के आप डायरेक्टली परचेस कर सकते हैं। तो जो आपको सही लगे आपके रेट के हिसाब से, मैं डिस्क्रिप्शन में सबका लिंक दे दूंगा परचेस करने के लिए।